हेलो गाईज, वेलकम टू माई चैनल, आज मैं जिस सक्सियत के बाड़े में आपको बताने वाला हूँ, वो किसी पहचान के महताज नहीं है, उनकी लोग प्रियता इतनी है कि लाखों लोग उनसे प्रेरित होते हैं, वो आईएस की तैयारी करने वालों के लिए एक प्रेरना है, एक कहावत है जो उनपर बिल्कुल सटिक बैठता है, खुद ही को कर बुलंद इतना की खुदा पूछे बता तेरी रजा क्या है, आईएस दीपकडावत, ये नाम कर्मठता, कर्तव प्रायंता और लोग प्रियता की पडिवासा है, आईएस दीपकडावत मसूरी उत्र खंड से हैं, इनका जन्म 24 सब्टेंबर 1977 में हुआ था, आपको ये जानकर आश्चरी होगा कि वो कभी आईएस बनना ही नहीं चाहते थे, उनका इंट्रेस्ट तो पुरानी वस्तुओं को कलेक्ट करने में था, जैसे की ओल्ड वाचेज वगेरा, उन्होंने अपना स्कूल सेंट जॉर्ज कॉलेज मसूरी से किया, ग्रेजवेशन हिस्ट्री सब्जेक्ट से हंसराज कॉलेज देल्ली यूनिवर्सिटी से और एमफिल की डिगरी जे एन्यू से प्राप्त की, आईएस दीपक रावत का सपना हमेशा से बढ़ा था, ग्रेजवेशन के बाद उनके ल लगा, आईएस दीपक रावत ने पोस्ट ग्रेजवेशन पॉलिटिकल साइंस से जे एन्यू से किया, और पोस्ट ग्रेजवेशन के समय ही उन्होंने सिविल सर्विसेज की तयारी सुरू कर दी, बहुत परियास के बाद भी वो अपने पहले दो एटेम्ट में यूपी एस किलियर नहीं कर सके, इस असफल्ता ने उनका साहस नहीं तोड़ा, बलकि उन्होंने ठान लिया कि अब तो यूपी एसी किलियर करना ही है, एक जिद लग चुकी थी, असफल्ता को हडाने की, बस फिर क्या था, तीसरा एटेम्ट और यूपी एसी किलियर, आईरेस के लिए चुने गए, पर वो रुकने वाले कहां थे, ये जो यूपी एसी एस्पेरेंट्स होते हैं ना, बड़े जिद्धी होते हैं, एक बार ठान लिया आईएस बनना है, तो बस बनना है, फिर से 2007 में एक्जाम दिया, और इस बार All India Rank 12, और आईएस बनने की जि हो चुकी थी, पहुत चुके थे लवासना, जिसे UPSCS Parents का मक्का कहते हैं, जहां पहुचने का सपना 4 x 4 के कमडे से सुरू होता है, आईएस की ट्रेनिंग तो लवासना में दी जाती है, पर एक UPSCS Parents, आईएस बनने की तैयारी बहुत पहले ही सुरू कर चुका होता है, वो र वर्तमान में आईएस दीपक रावत DM हरिद्वार हैं और इस वर्स कुम मेला अधिकारी भी हैं, यह वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताईएगा और अगर वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दवा दिजेगा